हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti Study Point. और यहाँ पर हम बात करेंगे कि सी टेट के पेपर के बारे में कि लीक हुआ है नहीं हुआ है, CBSE ने इसको लेकर क्या न्यूज़ दी है। इसके साथ साथ आज से पहले अब की बार जो सीबी पेपर हुआ है जनवरी 2024, इसकी हम बात कर रहे हैं कि इससे पहले क्या कभी सी जो सी टेट का पेपर लीक हुआ या नहीं हुआ, इस सारी न्यूज़ के बारे में हम यहाँ पर आपको बताएंगे। और CBSE ने अपना क्या निर्णय लिया है, परीक्षा जो है अगर दोबारा होगी कि नहीं होगी, अगर होगी तो कब तक होगी, सब बताऊंगी और वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, मैं आपको बता दूं सबसे पहले, जब CBSE जो है ना, CBSE जो ये ऐसी बातें चलती हैं कि पेपर लीक हुआ है या नहीं हुआ है, इसको लेकर काफ़ी सजग रहती है। और इसके साथ साथ जो सोशल मीडिया पे बातें चलती हैं तो उसको लेकर भी सजग रहती है और वो अपना निर्णय खुद सुनाती है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ, ये देखिए पुरानी ये न्यूज़ है, लीक नहीं हुआ सी टेट का पेपर, CBSE ने अपना आंसर दिया था। और ये 8 दिसंबर वाली जो परीक्षा है ये पहले की, तो उसकी बात है, ठीक है, जब ये पहले हुई थी। तो ये अजमेर की देखिए यहाँ पर खबर छपी थी। तो ये देखिए इसमें भी CBSE ने कहा है कि 8 दिसंबर को आयोजित सी टेट का पेपर लीक होने से संबंधित खबरों से बोर्ड ने इनकार कर दिया है। CBSE निदेशक सी टेट के जो थे उस समय, उन्होंने कहा कि कानपुर से पेपर लीक होने से संबंधित मैसेज सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं जो कि निराधार हैं। ये देखिए यहाँ पर ये बात सी, ऐसा नहीं है कि इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि सी टेट का पेपर लीक हुआ है नहीं हुआ है। तो आपको मैं बता दूं दूसरी बात, देखिए बच्चे जो हैं ना, स्टूडेंट जितने भी हैं, बहुत से स्टूडेंट बहुत डिसेंटली अच्छे से पढ़ाई करते हैं, सी टेट का पेपर देते हैं और भी आगे वैकेंसी आती है उनको लेकर भी सजग रहते हैं कि टीचर्स की जब वैकेंसी आएंगी तो हम सी टेट क्वालिफाइड होंगे नहीं होंगे। अब जब ये हो रहा है कि सारा एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए और दोबारा एग्ज़ाम हो, तो आप खुद सोचिए कि इतनी बड़ी परीक्षा को पूरा कैंसिल करने के बाद CBSE और फिर दोबारा उसको ऑर्गेनाइज कराना या उस परीक्षा को बच्चों के लिए कराना कितना कठिन काम है। हाँ, ये बात कही जा रही है कि पेपर सेकंड, जो पेपर फर्स्ट है सेकंड शिफ्ट का, वो पेपर जो है वो लीक हुआ है, ये बात कही जा रही है। तो ऐसा नहीं सब जगह हुआ हो, लेकिन सोशल मीडिया का ज़माना है तो हो सकता है कि बच, हर बच्चे के पास ये चीज़ हो गई हो, ये बात चल भी रही है। लेकिन CBSE अपने स्तर से इसकी इंक्वायरी करेगा, उसके बाद ही कोई बात बताएगा। ऐसे नहीं कि ये सब कह रहे हैं कि परीक्षा टल हटेगी या ये होगा। अगर ऐसा कुछ हुआ तो देखिए जहाँ जहाँ लीक हुआ है पेपर, वहीं का वहीं का जो है सेंटर जो है उसमें दोबारा परीक्षा होगी। ऐसा नहीं होगा कि पूरी ही परीक्षा जो है, पूरी परीक्षा जो है वो कैंसिल कर दी जाए, ये तो संभव नहीं है और बच्चों के भविष्य को लेकर भी संभव नहीं है। आप खुद सोचिए। इसी से रिलेटेड मैं आपको दूसरी न्यूज़ भी दिखाती हूँ। देखिए पुरानी न्यूज़ है, इस तरह की न्यूज़ हर बार आपको देखने को मिलेंगी।
देखिए इस तरह की न्यूज़, ये आगरा में सेट सी टेट का पेपर लीक, दो दिन बाद पता चला कि पाँच गिरफ्तार। तो ये देखिए ये भी एक पुरानी न्यूज़ है जिसको लेकर ये है कि सी टेट का पेपर को हर बार ये कहा जाता है कि ये पेपर जो है वो लीक हुआ है। और इसको लेकर मैं आपको बता दूं कि व्हाट्सएप के ज़रिए, आजकल व्हाट्सएप चल रहा है, व्हाट्सएप के ज़रिए पेपर जो है लीक हो जाता है। लेकिन वही है कि रिज़ल्ट इसके अंतर्गत वही आता है कि CBSE कितनी भी न्यूज़ चलती रहे, CBSE अपनी इंक्वायरी करती है, उसे जहाँ भी लगता है कि कमी है या पेपर वास्तव में लीक हुआ है, वहाँ पर ये चीज़ जो है लागू होगी कि सेंटर जो है वहाँ दोबारा परीक्षा होगी। लेकिन अगर वहाँ ये बात मान लीजिए किसी भी डिस्ट्रिक्ट की बात है, अगर मान लीजिए आगरा की ही ले लीजिए, अगर आगरा में ये कह दिया गया कि नहीं यहाँ पर पेपर लीक नहीं हुआ, उन्होंने इंक्वायरी की, तो कितना भी बच्चा कहता रहे कि लीक हुआ है तो नहीं, ऐसा नहीं होगा और ना ही परीक्षा ऐसा होगा कि पूरी परीक्षा आपकी कैंसिल हो। तो ये चीज़ें जो है ना ध्यान देने वाली है बात है। और ये देखिए इस तरह के पूरा खबर जो है हर साल निकलती है, हर बार निकलती है कि सीटीटी का पेपर लीक होता है। और लीक हो भाई ये जो है केवल पात्रता परीक्षा है, आपको इतना होना चाहिए कि केवल पात्रता परीक्षा है बच्चों के लिए। तो पात्रता परीक्षा में पेपर का लीक होना, आप समझिए बच्चों के लेवल सोचिए कि बच्चा किस लेवल तक जो है बेरोज़गार है और उसके मन में कितना है कि इस पात्रता परीक्षा में भी मुझे बहुत अच्छे अंक लाने हैं या पास होना है, तो पेपर को लीक आउट करने के तरीके ढूंढे जाते हैं। तो ये चीज़ कितनी यहाँ पर गलत है। जो बच्चे बहुत मेहनत से पढ़ाई करते हैं, जो दिन रात लगाते हैं, बहुत सारे टीचर बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं और उसके बाद पता चले कि पेपर जो है वो लीक हो गया है और पेपर अब ये कैंसिल हो जाएगा, अब पेपर दूसरा कभी होगा, किसी और डेट में होगा, तो बच्चे का मोरल कितना डाउन होता है, कितना परेशान होता है। वो सोचता है, एक गवर्नमेंट जॉब चाहता है, टीचर बनना चाहता है, जिसकी पहली सीढ़ी वो पार करना चाहता है, और वो भी उसके साथ ऐसा हो जाए तो कितना बुरा लगेगा। अब यहाँ पर मैं आपको, तो आप खुद सोचिए कि तो इसलिए ये चीज़ें सब नोट की जाती हैं। जो जितने भी जो ये CBSE वगैरह है या कोई भी आयोग है, वो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर ही किसी भी परीक्षा को कैंसिल करने की बात करते हैं कि परीक्षा रद्द होगी या नहीं होगी। किसी और के कहने से ये चीज़ें नहीं होती हैं, ये मैं आपको बता दूं। अब मैं चलती हूँ आपको CBSE की जो साइट है सीटीईटी वाली, उस पर मैं आपको दिखाती हूँ कि कोई न्यूज़ है या नहीं है, अब तक क्या बताया है सीटीईटी ने इसको लेकर कि पेपर लीक हुआ है नहीं हुआ है, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो उसको लेकर यहाँ पर मैं आपको सी बी अब सीटीईटी वाली साइट पर चलते हैं, जिस पर आप अपना आ, हर अपडेट देते हैं, देखते हैं सीटीईटी से रिलेटेड, उसमें देखते हैं कि क्या न्यूज़ है। ये देखिए यहाँ पर मैं आ गई हूँ, ये आपको दिख रहा है कि सीटीईटी की वेबसाइट पर। अब ये देखिए, इसको मैं एक मिनट इंग्लिश में ही कर लेती हूँ। ये देखिए, ये सीटीईटी वाली साइट है पूरी, आपको दिख रही होगी। तो यहाँ पर पूरा ये चीज़ है। तो ये अब इसमें मैं देखती हूँ कि कोई न्यूज़ है कि नहीं है। तो देखिए यहाँ पर ऐसा कोई भी न्यूज़ नहीं है। डाउनलोड एडमिट कार्ड का जो पुराना चल रहा है वही है। लॉग इन CTET 2 जनवरी 2024, ये देखिए वही सब चल रहा है। इसमें कोई भी अपडेट यहाँ पर नहीं दिया गया है। पब्लिक नोटिस कोई भी नहीं है कि परीक्षा रद्द हुई है, नहीं हुई है, कहाँ कहाँ रद्द होगी और कहाँ कहाँ दोबारा परीक्षाएं होंगी। इस चीज़ की भ्रांति में ना रहिए। ये सी सी टेट को लेकर हर साल ऐसी बात होती है, लेकिन CBSE बहुत दिमाग से बहुत सही से काम करता है, क्योंकि पता है कि सी टेट जो है एक केवल एलिजिबिलिटी टेस्ट है, उसमें ऐसा नहीं है कि बच्चे को तुरंत नौकरी मिली जा रही है, तो उसको लेकर बच्चे कोर्ट में जाना ये सब सब करते हैं, एक पद उन्हें चाहिए तुरंत वैकेंसी, इस चीज़ को लेकर तो ये है। और आप सभी को पता है कि CTET बच्चों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है इस समय, क्योंकि यूपी टेट या ये चीज़ें तो अभी आ नहीं रही हैं, यूपी टेट तो नया आयोग आएगा तभी है। CTET बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दूसरे जितने भी राज्य हैं, चाहे हम बिहार की बात कर लें, उसमें अध्यापकों की कितनी भर्ती आ रही है। और तीसरा जो इनका अध्यापकों के लेकर वो अब उनका जो दो चरणों में तो परीक्षा हो गई है, अब तीसरे चरण की भी जो है देखिएगा उसकी वैकेंसी आएंगी। तो बच्चे ये सोच रहे हैं कि दो चरण की बिहार में ही जॉब लग जाए, कहीं भी जॉब लग जाए, बच्चा तो हर जगह जॉब करना चाहता है। उत्तर प्रदेश में भी सुनने में आ रहा है कि प्राथमिक शिक्षकों की वैकेंसी आएंगी, तो प्राथमिक की जब वैकेंसी आएंगी तो वहाँ भी जो है मांगा जाएगा ये टेट या सी टेट क्वालिफाइड जो भी आप हैं। तो इसलिए बच्चा इस चीज़ को लेकर बहुत सजग है। उसके साथ साथ यूपी पीएससी के थ्रू बहुत सारी टीचर्स की वैकेंसी आने वाली हैं, एलटी ग्रेड की और इन सब की, तो उनमें देखिए क्या नोटिफिकेशन मांगा जाए। इसके साथ साथ अगर नया आयोग यूपी का बन जाता है तो नया आयोग बनने के बाद ये देखिए टीजीटी की वैकेंसी आएंगी, तो हो सकता है कि उसमें सी टेट मांगा, मतलब सी टेट क्वालिफाइड मांगा जाए। तो ये सब चीज़ें नियम क्या बदलेंगे क्या नहीं, इसलिए बच्चा ये सोचता है सी टेट बच्चा प्राइमरी में टीचर बनना चाहता है, डी एल एड वाले बच्चे जो भी हैं, बी एड वाले तो हैं नहीं प्राइमरी के लिए, तो वो सी टेट प्राइमरी लेवल का पास करना चाह रहे हैं, जल्दी से जल्दी उनके पास उनके पास जो है सर्टिफिकेट आ जाए। और जो जूनियर वाले बच्चे हैं वो सी टेट का पेपर भी बहुत जल्दी से देना चाह रहे हैं, मतलब जो फर्स्ट पे फर्स्ट जो सेकंड पेपर है और फर्स्ट शिफ्ट में हुआ था इस बार, तो वो पेपर भी सोच रहे हैं जल्दी से इसका आंसर आए और इसकी मतलब रिज़ल्ट आए और हमें जो है पूरा पेपर मिले, मतलब पूरा अपना सर्टिफिकेट मिल जाए, जिससे कि अगर कभी वैकेंसी आती है तो उसके लिए एलिजिबल हो। तो जो बच्चे अपने जीवन में कुछ करना चाहते हैं तो उन बच्चों के लिए ये बहुत अच्छी बात है कि बिल्कुल टेंशन ना लीजिए। CBSE अपने निर्णय खुद लेता है, किसी दूसरे के कहने से नहीं। पूरी इंक्वायरी होने के बाद पता चलेगा। और जहाँ पर ये पेपर लीक आउट होगा केवल उसी सेंटर पे हो सकता है कि दोबारा परीक्षा हो, अगर इसकी इंक्वायरी सही बैठती है तब। पूरी परीक्षा रद्द किसी हाल में नहीं होगी, मैं आपको बार बता रही हूँ। पूरी परीक्षा जो है वो रद्द नहीं होगी, क्योंकि पूरी परीक्षा रद्द करना बड़ा टफ काम है, है ना, रद्द करके दोबारा कराना। तो वीडियो अगर आपको सही लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो और फेक न्यूज़ से आप थोड़ा बचे हो इसको देखकर, तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।